नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेषनाथ पंडित, आप देख रहे हैं stitching and technical चैनल। आज के इस वीडियो में नाप के हिसाब से परफेक्ट कटिंग कैसे की जाती है आप इस वीडियो में देखेंगे। साथ में थाई और आसन की मार्किंग करने के बाद हम नाप कर भी आपको दिखाएंगे। पैंट या शर्ट की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें क्या देखना होता है, हमें ये देखना होता है कि कहाँ पे हम कितना शेप देंगे। अगर आप इस तरीके से शेप देने का तरीका जान जाते हैं तो पैंट और शर्ट की कटिंग बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। चलें अब हम मार्किंग और कटिंग शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों उल्टा सीधा का मार्किंग हम इस तरीके से कर लेंगे। यहाँ पे हम ऊपर देख लेंगे फैब्रिक, नीचे का अगर छोटा है तो इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। तो ऊपर पहले एक सीधा मार्किंग करेंगे ऐसे। उसके बाद हम टोटल लंबाई देख लेते हैं इकतालीस इंच। तो इकतालीस इंच इस तरीके से लंबाई हो गई। अब यहाँ पे दोस्तों हम बेल्ट के लिए एक इंच माइनस करेंगे और हाफ इंच मार्जिन जाएगा, तो डेढ़ इंच हमारा कंप्लीट बेल्ट बन जाएगा। तो इस तरीके से एक इंच ऊपर से हम माइनस कर लेंगे ऐसे। फिर यहाँ पे इकतालीस इंच में मार्किंग करेंगे, ढाई इंच मार्जिन के लिए लेंगे जिसमें हम तुरपाई करते हैं। उसके बाद हम इस तरीके से सीधा करेंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा नीचे डाउन कर लेंगे, कम से कम एक से डेढ़ सूत। ये हम एक से डेढ़ सूत इसलिए डाउन करते हैं कि जब भी हम पैंट को कंप्लीट करके प्रेस करते हैं तो इन साइड जो अंदर की साइड होती है वो ऊपर क्यों खींचने लगती है, तो इसलिए हम वहाँ पे एक से डेढ़ सूत प्लस कर देते हैं। चलें अब हम आसन की मार्किंग कर लेते हैं। आसन है 25 इंच। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से 25 इंच को हाफ कर लेंगे ऐसे, तो साढ़े बारह, तो साढ़े बारह से हम माइनस कर देंगे तीन इंच बेल्ट के लिए, तो साढ़े नौ इंच पर हम आसन की मार्किंग करेंगे ऐसे। उसके बाद यहाँ पे डेढ़ इंच पे नीचे आ जाएंगे जो हम थाई की मार्किंग करते हैं उसके लिए। फिर हम दोनों मार्किंग को इस तरीके से सीधा करेंगे ऐसे। चलें अब हम थाई की मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम किनारी छोड़ते हुए पौना इंच पे मार्किंग कर लेंगे ऐसे। उसके बाद हम थाई देख लेंगे, थाई है साढ़े चौबीस इंच, तो साढ़े चौबीस से हम एक इंच माइनस कर लेंगे। उसके बाद इस तरीके से हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद हम इस तरीके से पौने बारह इंच पे थाई यानी जांघ के लिए मार्किंग करेंगे ऐसे। उसके बाद हाफ कर लेंगे सेंटर के लिए। ये ग्रे लाइन के लिए हम सीधा मार्किंग के लिए ऐसे हाफ करके ऊपर भी मार्किंग कर लेंगे ऐसे।
फिर हम इस तरीके से उस मार्किंग को सीधा कर लेंगे। इस तरीके से थाई की मार्किंग करने के बाद हम घुटना और मोहरी की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ सेंटर हम देख लेंगे, नीचे भी एक मार्किंग कर लेंगे सेंटर के लिए। तो इस तरीके से हम सेंटर की मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ऊपर वाला जो मार्किंग है, जो आसन वाली मार्किंग है, वहाँ से हम सेंटर करेंगे इसको ऐसे। इस तरीके से हम एक सेंटर कर लेंगे। सेंटर करने के बाद ढाई इंच ऊपर पे एक मार्किंग करेंगे हम घुटना के लिए। फिर हम उस मार्किंग को सीधा कर लेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ऊपर से नीचे तक एक सीधा मार्किंग करेंगे तो ऐसे हम स्केल से सीधा मार्किंग कर लेते हैं ऐसे। उसके बाद हम मोहरी देख लेते हैं। तो मोहरी है साढ़े चौदह इंच, तो साढ़े चौदह को हाफ करेंगे ऐसे। उसके बाद एक हाफ और कर लेंगे सेंटर के लिए। तो इस तरीके से हम सेंटर की मार्किंग करेंगे, आधे उस साइड में और आधे इस साइड में। उसके बाद हम घुटने की मार्किंग कर लेते हैं। तो घुटना है सत्रह इंच, तो सत्रह को हाफ करेंगे साढ़े आठ इंच। उसके बाद एक हाफ और करेंगे सवा चार इंच। तो सवा चार इंच पे हम इस तरीके से सेंटर पे रखते हुए मार्किंग कर लेंगे घुटने के लिए ऐसे। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से हम सीधा मार्किंग करेंगे घुटना तक, नीचे थोड़ा सा हम क्रॉस कर देंगे ऐसे। उसके बाद हम यहाँ पे सेप पट्टी लेंगे, यानी कि सेप वाले स्केल को लेंगे। फिर हम इस तरीके से बैठाएंगे। यहाँ पे हमें देखना होता है सेप कि कहाँ पे सेप इसकी सीधा आ रही है, कहाँ पे राउंड आ रही है। तो इस तरीके से घुटने तक राउंड बिल्कुल सीधा मिलना चाहिए ऐसे। तो पैंट की मार्किंग करने के लिए सबसे ज़रूरी होती है शेप, कि कहाँ पे हम किस तरीके से शेप देंगे। यहाँ पे दोस्तों 36 साइज के लिए पौने दो इंच पे मार्किंग करेंगे ऐसे। उसके बाद यहाँ से हम नाप लेंगे सेंटर तक। सेंटर तक आपका जितना भी होता है उससे हाफ इंच माइनस करके ऊपर एक मार्किंग कर लेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों उस मार्किंग को इस तरीके से हम सीधा एक मार्किंग करेंगे ऐसे। फिर यहाँ पे हम राउंड घुमा लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे हम जिप लगाएंगे।
अब यहाँ पे मार्जिन हम छोड़ देंगे हाफ इंच, उसके बाद कमर हम देख लेंगे। तो कमर है 36 तो 9 इंच प्लस मार्जिन हाफ इंच। अब यहाँ पे दोस्तों हम हिप की मार्किंग करेंगे। 41 हिप के लिए सवा दस इंच पे हम मार्किंग करेंगे, प्लस करेंगे हाफ इंच मार्जिन के लिए। उसके बाद हम इस तरीके से यहाँ पे शेप देंगे ऐसे, ऊपर तक हम ऐसे राउंड शेप देते हुए मिला लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ऊपर से पाँच सूत पे एक मार्किंग करेंगे और यहाँ पे हम राउंड शेप देंगे। तो यहाँ पहले हम इस तरीके से सीधा करके देख लेंगे। अगर हम इस तरीके से राउंड नहीं करते हैं तो जब भी हम बेल्ट कंप्लीट करके बैठाते हैं, क्लिप लगाते हैं, तो वहाँ पे बेल्ट सही से नहीं बैठ पाती है। पॉकेट की मार्किंग करेंगे साढ़े छः इंच पे, ऊपर हम ढाई इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पे हम इस तरीके से क्रॉस कर लेंगे। तो इस तरीके से मार्किंग हो चुकी है। अब हम कटिंग कर लेते हैं। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिसे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। हमारे इस चैनल पे लेडीज जेंट्स सभी के लिए जैसे pant shirt kurta designing के ब्लाउज, सलवार सूट, फ्रॉक, बच्चों की आइटम कटिंग और STITCHING करके दिखाए जाते हैं फार्मूले के साथ। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से हम कुटका लगा लेंगे ताकि हमें पॉकेट बनाने में कोई दिक्कतें ना आए। अब हम इसकी बैक की कटिंग करके दिखाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से हम फैब्रिक को अच्छे से बैठा लेंगे ऐसे। नीचे से हम कम से कम दो सूत ऊपर हम बैठाएंगे। उसके बाद हम इस तरीके से ग्रे लाइन भी इसका देख लेंगे, ऊपर से नीचे तक नाप कर ऐसे, ताकि इसका ग्रे लाइन सीधा हो सके। अब यहाँ पे दोस्तों हम इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। तो जो मार्किंग है आसन का, उससे तीन सूत हम डाउन कर लेंगे नीचे, इसलिए कि यहाँ पे हमें सिलाई लगाना होता है इस मार्किंग पे। उसके बाद हम साइड में इस तरीके से हाफ से पौना इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। हम यहाँ पे एक्स्ट्रा इसलिए लेते हैं कि जब हम बैक की डॉट डालते हैं तो दोनों साइड से खिंचाव आती है। अब यहाँ पे फ्रंट से पौने दो इंच बैक को ऊपर उठाएंगे ऐसे, और यहाँ पे हम बिल्कुल सीधा मार्किंग नहीं करेंगे, यहाँ पे हम थोड़ा सा शेप देते हुए, राउंड देते हुए ऐसे मार्किंग करेंगे। उसके बाद हम कमर की नाप लेंगे। तो कमर छत्तीस है तो नौ इंच साइड में मार्जिन छोड़ने के बाद प्लस करेंगे एक इंच डॉट के लिए। उसके बाद ढाई इंच हम लेंगे मार्जिन एक्स्ट्रा। अब यहाँ पे इस तरीके से हम दोनों तरफ मार्जिन छोड़ते हुए नाप लेंगे पौने दस इंच और उसको हम बढ़ाएंगे आगे। फिर यहाँ पे हम इकतालीस का आधा करेंगे, साढ़े बीस इंच पे ऐसे रखेंगे और वहाँ पे हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे ऐसे। तो ये बिल्कुल कंप्लीट हिप की मार्किंग इस तरीके से कर लेंगे। फिर हम इस मार्किंग को ऐसे सीधा एक मार्किंग करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम आपको बैक डॉट की मार्किंग करके दिखाते हैं। तो बैक से हम छोड़ देंगे एक इंच और यहाँ पूरा हम ले लेंगे मार्जिन के साथ। फिर हम उसको इस तरीके से सेंटर कर लेंगे। ये सेंटर हो गया तो हाफ इंच और हाफ इंच ऐसे, तो ये डॉट की मार्जिन हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कर्व करेंगे यहाँ पे, यानी कि थोड़ा सा हम तिरछा करेंगे ऐसे। इससे हमें ये फ़ायदा होती है कि जब हम डॉट डालते हैं तो वहाँ पे भी सा नहीं बनता है। बहुत से आप देखे होंगे कि डॉट डालने के बाद पॉकेट के पास भी सा बन जाता है, तो ये दिखते इसमें कभी नहीं आएगी। अब यहाँ पे दोस्तों हम थाई की मार्किंग करेंगे बैक के, तो यहाँ पे हम ढाई इंच प्लस करेंगे और घुटने के पास हम करेंगे पौने दो इंच। फिर हम इस तरीके से शेप पट्टी से राउंड देते हुए यहाँ पे हम देख लेंगे कि शेप कहाँ पे सही आ रही है, तो स्केल को हम ऊपर नीचे सरका सकते हैं। चलें अब हम बैक आसन की गोलाई घुमा लेते हैं। तो इस तरीके से हम नाप लेंगे, जितना भी होगा उसको हम ऐसे ऊपर भी एक मार्किंग कर लेंगे ऐसे। फिर यहीं से हम गोलाई घुमाएंगे। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। अगर इस तरीके से आप गोलाई घुमाते हैं तो बैक सीट की शेप बहुत ही अच्छी आएगी। अब दोस्तों यहाँ पे मोहरी हम देख लेते हैं, तो मोहरी हम प्लस करेंगे डेढ़ इंच। अब यहाँ पे दोस्तों सीधा स्केल से हम मार्किंग करेंगे घुटने तक। यहाँ भी हम थोड़ा सा सीधा कर लेंगे मार्किंग। फिर हम यहाँ पे क्रॉस करेंगे नीचे मोहरी के लिए। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से मार्किंग हो चुकी है। अब हम आपको थाई और आसन नाप कर दिखाते हैं। तो ऐसे हम मार्जिन दोनों तरफ से छोड़ देंगे, फिर यहाँ से ऐसे हम आगे बढ़ाएंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े चौबीस इंच थाई था तो बिल्कुल कंप्लीट साढ़े चौबीस इंच थाई हो चुकी है। अब हम आसन को नाप कर दिखाते हैं। तो यहाँ भी हम इस तरीके से मार्जिन छोड़ते हुए नापेंगे ऐसे। उसके बाद हम बैक को भी नाप लेंगे ऐसे। बैक को हम बिल्कुल मार्किंग पे नापेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं तीन इंच यहाँ प्लस करेंगे तो 25 इंच इसकी आसन कंप्लीट हो जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों बैक में जो हम एक्स्ट्रा मार्जिन देते हैं उसको भी हम मार्किंग कर लेते हैं ऐसे।
यहाँ पे हम गोलाई घुमाएंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से मार्किंग हो चुकी है। अब हम कटिंग कर लेते हैं। पैंट की मार्किंग और कटिंग करने का तरीका कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको सिलाई या कटिंग करते समय कहीं भी कोई दिक्कतें आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम आपके आने वाले हर समस्या का समाधान करके दिखाएंगे। आपका एक लाइक शेयर ही हमारे मेहनत का फल होता है। लाइक शेयर करना न भूलें प्लीज़। तो इस तरीके से दोस्तों हम कुटका भी लगा देंगे ताकि हमें सिलाई करते समय कोई दिक्कतें न आए। इस तरीके से पैंट की कटिंग पूरा हुआ। वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिसे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ में लाइक शेयर करना ना भूलें प्लीज़। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।